राजस्थान विधानसभा चुनाव आने वाले हैं। सत्ता परिवर्तन के लिए बीजेपी की तरफ से राजस्थान में चार जगहों से परिवर्तन यात्रा की शुरुआत की जाएगी। मेवाड़ वागड़ यानी उदयपुर और बांसवाड़ा संभाग में बांसवाड़ा के बेणेश्वर धाम से यह यात्रा निकलने वाली है। इसकी तैयारियों में बीजेपी लगी है और टीम की घोषणा भी कर दी गई है। लेकिन पिछले दो विधानसभा चुनाव की बात करें तो बीजेपी या कहें कि पूर्व मुख्यमंत्री vasundhara raje ने दोनों ही बार चुनावी यात्रा निकाली। यह चुनावी यात्रा उदयपुर के एक ही स्थान से शुरू हुई, लेकिन इस चुनाव में बीजेपी की रणनीति बदली हुई नजर आ रही है। इस बार जगह भी वह नहीं है और वसुंधरा भी लीड करते हुए अब तक नजर नहीं आ रही है। पूर्व मुख्यमंत्री vasundhara raje ने साल 2013 के विधानसभा चुनाव और साल 2018 के विधानसभा चुनाव से पहले दो यात्राएं पूरे राज्य से निकाली गई थी। बड़ी बात तो ये है कि दोनों ही यात्राएं एक ही जगह से निकली थी। साल 2013 विधानसभा चुनाव से पहले निकाली गई यात्रा की बात करें तो वह थी सुराज संकल्प यात्रा, जिसका मकसद था सत्ताधारी पार्टियों को हटाकर बीजेपी का राज लाना। वहीं साल 2018 की बात करें तो vasundhara raje ने गौरव यात्रा निकाली थी। यह दोनों ही यात्राएं राजसमंद जिले में स्थित प्रसिद्ध चार भुजानाथ मंदिर से निकाली गई थी। दोनों ही बार सभा को vasundhara raje ने ही लीड किया था। भारतीय जनता पार्टी की तरफ से 3 सितंबर को प्रदेश में चार जगहों से परिवर्तन यात्रा निकाली जा रही है, लेकिन इन चारों जगहों में चार भुजानाथ नहीं है। डूंगरपुर की बात करें तो इसकी जगह ली है आदिवासियों के तीर्थ और आस्था के धाम बेणेश्वर धाम ने, और वहीं से यह यात्रा निकाली जा रही है। यहाँ गृह मंत्री अमित शाह आएंगे और इस यात्रा की शुरुआत करेंगे। vasundhara raje को भले ही नेता घोषित नहीं किया गया या फिर पार्टी की तरफ से अब तक यात्रा में उनके सामने आने की बात नहीं आई हो, लेकिन बीजेपी वसुंधरा को साइडलाइन नहीं कर सकती। राजस्थान में अपनी पकड़ बनानी है तो vasundhara raje की जरूरत पड़ेगी ही। अगर पार्टी अन्य को भी सीएम का चेहरा घोषित करती है तो वसुंधरा का साथ गुड और फेथ जरूरी होगा। फिलहाल संभावना तो ये है कि 20 से 25 दिन के भीतर ही सब कुछ क्लियर हो जाएगा।